जबलपुर शहर के अधारताल थाने में अधिवक्ता संग के वरिष्ट अधिवक्ता ने कांस्टेबल पर अभद्र वेवार एवं मारपीट करने का अरोप लगाया अधिवक्ता का कहना है कि वे अपने क्लाइंट आमिर से मिलने आई थी वे उन्हें आई टी दिखाने पर भी जाने नहीं दिया और अंदर आने पर उसके साथ अभद्र वेवार एवं मारपीट करने का आउरोप लगाया एवं मामला दर्ज करवाया अधिवक्ता बालों ने हमारे साथ बहुत ही अभद्र वेवार किया है आप किस लिए आई थी यहां पर अपने क्लाइंट आमीर से मिलने आए थे आमीर के भाई सहजाद ने हमको बेज आता आपने पर्चे दिया था हमने पर्चे दिया था आइडेंटी कार्ट दिखाए थी यहां नहीं फिर क्या हुआ क्या हुआ यह बताई यह लोग फिर मेरे को यह अंदर नहीं जाने दिये पूछा और मैंने मैंने वह जो सबसे फर्ष्ट में बैटे रहते हैं ना उनने आइडेंटी कार्ट दिख उनको आइडेंटी कार्ट किस ने मारपीट किया आपके साथ वह पुलिस वाली रेखा और अने नहीं दे रहे थे उसके बाद फिर मैं हाइपर हुई हूई हूई किस बात को आपको साथ यह वह बादर से ने चोरी की यह लूट की है की कुछ भी किया हो मेरे को क्लाइंट से मिलना हो मिलने देना या ना देना ने कौन सा थाना है यह अधार ताल थाना है बड़े महाप बताई क्या हुआ माँगा नमस्ति मैं एड़ुकेट कल्पना लारिया बोल रहे हूं सहीं तर्दिभात्रमा संग का संग्ठन है यह वाजिल अधक्छु महिला बिंकी और यह बरिष्ट महिला अध्याग्ज है और इनका फोन मेरे पास आता है कि यहां पर अधाताल हानिमिन के साथ बर्तमीजी हुई है अब ब्यावार के आप सब कर यूज किया गया है और इनको इनके वक्षिकायद से मलाकात नहीं करने दिए और इनका यह भी आरूप लगाया है नहीं कि जो रिखा सींजी है उन्होंन मेरा नाम एड़केट कलपना ला रिया है चिक